हेलो दोस्तों ये हैं मेरे गार्डन के बिलकुल fresh और organic sweet potatoes जीने मैंने अभी just harvest किया है और इन्हें ग्रो करना है बहुत ही आसान तो चलिए आप सबी को सुरुआत से बिलकुल step by step पूरा तरीका बताती हो कि मैंने इने कैसे ग्रो किया है हेलो फ्रेंट्स मैं नीता और आप देख रहे हैं नीता सिंग्स दिल की बात इस बार sweet potato को मैंने अपनी terrace पर grow बैग में हो गया है लास्ट ये किचन गार्डन ने भी grow किया था मैंने उसकी वीडियो अल्रेडी मेरे चैनल पर है उसका link description box में है चाहे तो उसे भी चिक कर सकते ह पिचलिए आज की वीडियो को सुरू से सुरू करते हैं इन sweet potatoes को मैं market से लाई हूँ खाने के लिए तो इन में से एक को बचा कर रख लूँगी और आप देखेंगे कैसे सिर्फ इस एक sweet potato से धीर सारे sweet potato grow कर लूँगी मैं पिछली sweet potato वाली वीडियो में मैंने इसे जमीन में grow किया था तो इस बार अपने terrace पर pot में grow करने वाली हूँ ताकि जिनके पास kitchen garden नहीं है वो भी grow कर सके साथी साथ grow करने का अलग तरीका भी सिख पाएंगया क्योंकि पिछली बार मैंने इसे टुकडों में काट काट कर उगाया था बिल्कुल वैसे जैसे हम आलू को grow करते हैं पर इस बार मैं पानी में इनके slips त्यार करूंगी फिर grow करूंगी इसके लिए हमें इसके pointed part को नीच केमिकल वाले रंगों से रंग कर पेचा जाता है इसलिए घर पर उगाया हुआ हर मायने में बहतर है चार दिन बाद छोटी सी जड़ निकल चुकी है उमिद करती हूं कि आप लोग देख पा रहे होंगे और अब मैं इसका पानी बदल दूँगी हपते में दो बार पानी अवस्य बदले अब इसे वापस साफ पानी में डाल देती हूं दो हपते बाद का रिजल्ट है ये सूट्स निकल चुकी है रूट्स भी अच्छे से डिवलप हो रहा है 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 स्के अलावा और भी ढेक सारे चोटे-चोटे सूट्स निकल रहे हैं इन सूट्स को स्प्रम माहता है और अब और अब श्रम मीन बार करेंगे और अब आ Chengu पुट्रम का घरत कूरी बड़ेंगी येार शी शाहरी कारोण चाहे तो इन slips को 10-10-15-15 इंच के चोटे-चोटे चुकड़ों में काट कर भी ग्रोग कर सकते हैं क्योंकि मनी प्लांट की तरह इनके भी हर एक लिफ नोट से रूट्स निकलती हैं तो चोटे-चोटे कटिंग काट कर भी लगा सकते हैं चोटी-चोटी से सफेद सफेद रूट्स आपको दिख भी रही होंगी साहिए तो चलिए अब slips को अलग कर लेते हैं ने ने चोटी-चोटी से सूट्स अभी भी निकले जा रहे हैं रूट्स की ग्रोध भी काफी अच्छी हैं slips को अलग करते समय जडों का ध्यान रखें वाओ, जस्ट लूट्स लेकिन अगर कोई slips बीना जडों के साथ अलग हो जाए तो भी चिंता ना करें ये फिर भी ग्रोध हो जाएगा ये चावल वाला बैग है जिससे मैंने ग्रोध बैग बनाया है अगर आप लोगों को ये फ्री का ग्रोध बैग अच्छा लगे तो कमेंट में बताएगा मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूंगी मैं इसमें ही स्विप्रेटर ग्रोध करने वाली हूँ पर एक अलग तरीके से उपर तो हम लगाएंगी उसके साथ साथ मैं इसे चारो तरफ फर्टिकली भी लगाने वाली हूँ इसके लिए मैं इसमें नाइफ से जस्ट एक चीरा लगा दूंगी पूरा होल नहीं करूंगी वरना मिट्टी बाहर गेदने लगेगी थोड़ी थोड़ी दूरी पर हूल कर लूंगी अब हर दो हूल के बीच बीच में हूल करेंगे ऐसा चारो तरफ कर लेंगे नीचे की तरफ मैंने ड्रेनेज हूल भी बनाया हैं जडों को नुकसा ना पहुँचाते हुए आहिस्ता से स्लिप्स और उनके कटिंग को अंदर खुसा देंगे कुछ इस तरह से बाकी सभी को भी इसी तरह से लगा देंगे नाउ इट्स ओल टन जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में बताती हूं कि जब भी कुछ ट्रांस्प्लांट करें उससे दो चार दिनों के लिए छाओं में रखे पर इतने बड़े ग्रो बैग को इधर उधर करना पॉसिबल नहीं है इसलिए मैंने इसे मैट से यहीं ढग दिया है ताकि इस पर डायरेट सनलाइट ना पड़े पर इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि मैट के प्रेसर से पौधे दब कर खराब ना हो जाए इसलिए मैंने इसके नीचे पहले से ही पाइप रख दिया है और इसका सारा प्रेसर इस पाइप के ऊपर ही है मेरे प्लांट पर नहीं मेरे पास जितने स्लिप्स थे वो इस ग्रो बैग में चारो तरफ लगाने के लिए परियाप्त नहीं थे पर अब इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है तो यहां से कटिंग काट कर चारो तरफ लगा दूँगे कुछ वाइन्स जो बहुत लंबी हो चुकी है उन्हें कट कर लेती हूँ कहीं से भी कट कर लीजिए यह बहुत इसली ग्रो होने वाली है जैसे कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि इनके हर नोट से रूट्स निकलते हैं इसलिए छोटा सा रूट अल्रेडी मौजूद है य कि मिट्टी के अंदर ही बनेंगे तो वाइन्स को ऐसे मोड कर मिट्टी में दबा देंगे तो यहां से भी रूट्स निकलकर मिट्टी में जाएंगी और स्वीट पिटोटो बनने लागे अगर आपके पास इक्स्ट्रा गमले हैं तो इस ग्रोब के आसपास यहां यहां आपके अंदर हैंगे जब मैंने अपने कीचन करें में स्वीट पिटोटो ग्रोर किया था वूわइंगे अधिशनि मेरे पूर्य पराशुंद उन परी में घुशुच गई थि और धेर सारी सबटोटो बने घॉन यहां च्छत पर ऐसा कुछ नहीं होने वाला, इन रूट्स में कोई स्वीट पिटोटो नहीं बनेगा, जो भी स्वीट पिटोटो बनेगा, इस ग्रो बैग में बनेगा, इसलिए जो भी वाइन्स बाहर के तरफ निकल रही हैं, उन्हें मोड कर मिट्टी में लाने की कोसिस कर करेंगे, और जो च्छत पर फैल रहे हैं, उन्हें बीच-बीच में कट करती रहोंगी, इन वाइन्स को कट करने के बाद उन्हें किसी भी पॉट में या अपने किचन काड़े में ग्रो भी कर सकती हूं, और कुछ अपने दोस्तों और परोस्तियों के साथ सेर करूंगी, ए स्वीट पिटेटों के पौदे को ज़्यादा देख भाल के आओ सकता है नहीं पड़ती, मेडियम वाटरिंग करें, हाँ पर एक बात का ध्यान रखें, अगर पॉट में लगा है तो पानी जमानर है, वाटरिंग के बाद सारा पानी ड्रेन आउट हो जाना चाहिए, इसके स्वाइल का इस्तमाल करना होगा, इसका एक और फायदा यह होगा कि मिट्टी भुर्गुरी होगी, जिस करन मिट्टी के नीचे सकरकन अच्छी से ग्रो होगी, अगर मिट्टी के पानी खड़ा रहा तो स्वीट पिटटों सड़ भी सकते हैं, इसे ज़्यादा फटिलाजर इसे पानी खड़ा पिट्टी के लिए तेयार हो सकता है, कुछ किसमें तो 3-4 महीने में ही तियार हो जाती हैं, तो वहीं कुछ की हार्वेस्टी में 10-11 महीने भी लग जाते हैं, शकरकन अच्छी से खाने में जितनी टेस्टी होती है, उतने ही खुपसरत इनके फूल भी है जब इनके पत्ते पीले पढ़ने लगे और डालिया सुखने लगे तब समझ जाए कि स्विट पिटेटो हार्वेस्टी के लिए तेयार है, लेकिन मेरे इस स्विट पिटेटो में ऐसा कोई साइन नजर ही नहीं आ रहा, सुखना तो दूर, ये दिन प्रति दिन फैलता ही र करती रहती हूं, इससे लगाये हुए 10-11 महिने होने को है, इसलिए आज मैं इसकी हार्वेस्टिंग कर ही लेती हूं, आसा करती हूं आपको वीडियो पसंदारी होगी, तो इसे लाइक किजिएगा, सेर भी कर दिजिएगा, ताकि सभी अपने घर पर प्रेस और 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 कि यह हमारे स्वास्त के लिए बहुत लाबकारी होते हैं, और हमारी इम्मिनुटी पाउर को भी बूस्ट करते हैं, चोटू सा निकला एक, ओमाइगोड इतना बड़ा सा, यह कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया है, दजायन स्वीट पोटेटो, ओनो अब तो बहुत छोटे चोटे से निकल रहे हैं, लगता है सबकी इनरजी इस जायन स्वीट पोटेटों नहीं सक कर लिया है, इन मोटी मोटी रूट्स को देखिए, इसमें भी स्वीट पोटेटों बढनने वाले थे, जैसा कि मैंने बताया कि यह बहुत अच्छा इम्मिनुटी बूस्टर है, पर और सी के अलावा कैलसियम, आयरन, मैगनेसियम भी पाय जाता है, तो देर किस बात की, अभी भी समय है, फटाफिट से ग्रो कर लिजी अपने गार्डन में, और अब तो आप जानी गये हैं कि गार्डन ना है, तो इसे पोटने भी उगा सकते हैं, लाइक और सेर के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजीएगा, यदि आप मेरे नया गार्डन दोस्त हैं, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ आपको मेरे गार्डन के लेटिस्ट अपडेट मिलते रहेंग ओके फ्रिंड्स मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में किसी और प्लांट के साथ, तब तक के लिए बाई